ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज मैं बात करूँगा एक ऐसा गुप्त मोहिनी मंत्र जो की लाखों सालों से छिपाया गया है आम जन्ता से ताकि इसका दुरुपियोग ना हो पाए लेकिन ये मंत्र मैं आज आपके साजा करूँगा इस उम्मीद में कि इसका दुरुपियोग आप नहीं करेंगे और अपने साथी को अपनी और आकरशित करने के लिए इसका प्रियोग आप सोच समझ कर करेंगे तो इस मंत्र का प्रियोग तब करना चाहिए जब सारे मंत्र विफल हो जाएं कुछ भी ना लग रहा हो उस समय आप अपने इश्ट देव का ध्यान करते हुए इस मंत्र का जो है प्रियोग करें तो आपको सत्परतीशत इसका असर दिखेगा ये एक विधी है जो की शहीज से पहले मैंने आपको बताई होगी लेकिन आज मैं इसको पूरी तरह से बताऊँगा कि इसका प्रियोग कैसे किया जाए तो सबसे पहले तो आपको चांद की दशा देखनी होगी कि चांद जो है वो ढ़ल रहा है या बढ़ रहा है अगर वो रोशनी की तरफ बढ़ रहा है तो इस प्रियोग को किया जा सकता है जैसे अभी कल पूर्णीमा थी तो अब जो चांद है वो अंधकार की तरफ जा रहा है तो अंधकार में जब चांद जाए तो इस प्रियोग को ना करें जब प्रकाश की तरफ चांद जाए या पूर्णिमा होने वाली हो या फिर एक हफते बाद हो तब इस प्रियोग को करें तो आपको करना बस इतना है कि शुक्रवार के दिन अपने दोनों हाथों के नाखुन और दोनों पैरों के नाखुन इनको काट लीजिए और काटने से पहले इनको थोड़ा बड़ा कर लीजिएगा ताकि इनकी आप राख बना सके राख को आपको बनाना है आम की लकड़ी में आम की लकड़ी जलाईए और उसमें इनको भस्म कीजिए जब इनकी भस्म बन जाएगी तो उसको किसी कांच की शीशी में भर लीजिए ऐसी बस्म बनाना की मतलब आप एक शीशी भर सकें और उस शीशी में से थोड़ी सी राख आप अपने ले रखें और उससे प्रते दिन एक महीने तक आपको उससे नहाना है एक एक चुटकी डाल कर यह नही है कि पूरी कि पूरी शीशी डाल दी और नहाने चले आपको एक एक चुटकी उस में से राख लेनी है और रोज उससे नहाना है नहाते वक्त आपको यह मंत्र बोलना है ओम कलीं काम देवाय नमह अपने इश्देव का ध्यान कीजिए अपने ग्राम देवता का ध्यान कीजिए अपने कुल देवता का ध्यान करके उसके बाद आपको ये मंतर बोलना है ओम क्लीम काम देवाय नमा इस तरह से जैसे जैसे आप पानी डाले अपने उपर इस मंतर का ध्यान करते हुए या फिर इसका जाब करते हुए आपको नहाना है नहाने के बाद जो मैंने दूसरी शिशी जो बनवाई थी तो एक तो शिशी में आपके लिए राख थी दूसरी जो थी वो आपके साध्या के लिए थी तो उस शीशी में से थोड़ी सी एक चुटकी राख आप ले लीजे और कोई शुब मुरत देखे कि आप उसको देख सके है फिर आपको पता हो कि वो यहां आने वाला है तो उसके कंधे पर आपको एक चुटकी राख डाल देनी है और इसके बाद ये काहिनात उसको आप से मिलाने में लग जाएगी कुछ भी ऐसा होगा जो कि आपको उसकी तरफ खीच कर ले जाएगा और ये मंतर ऐसा है कि बस एक बार लग गया तो सामने वाला भूख प्यास सब भूल जाएगा बस आप ही का चिंतन करेगा और इसको कते ही किसी का अनिष्ट करने के लिए ना करें और अगर आपके मिन में सच्चा प्यार है और फिर देखिए किस तरह से ये जादू चल जाएगा मैंने जिस जिसको ये दिया है इसने सत्थ परतीशत उसके लिए काम किया है ये चीज कभी खाली नहीं जाती क्योंकि ये जो है रसाइण में आती है तो रसाइण कभी खाली नहीं जाती एक बार इसे कर दिया तो सामने वाला आपके पैर धो धो कर पियेगा और जैसे आपका काम बने मुझे बताईएगा कि मैंने इसको एक हफ़ते में दो हफ़ते में या दो तिन दिन में इसको साथ लिया तो जब आप ऐसे response देते हैं तो मेरा जो मन है वो करता है कि मैं आपको और ऐसे good रहसे बताऊँ जो कि वाकई में आज के समय में भी काम करते हैं ये चीज़े आदी काल से चली आ रही हैं और जब तक मानव इतिहास था मानव इतिहास रहेगा तब तक ये सारी चीज़े काम करती रहेंगी ये कुछ ऐसा ही है जैसे पहले जो दवाईयां थी वो काम करती थी और अब भी कर रही हैं बिल्कुल ऐसे ही ये सारी चीज़े अब भी वैसा ही काम करती जैसे पहले करती थी बस बात है कि हम उस ग्यान को भूल गए हैं उस विद्या को हम अरजित नहीं कर पाए हैं और नजाने इससे भी बहुत बड़ी गूड विद्या हैं जो कि आज तक हमारे संपर्क में नहीं आ पाई हैं तो एक बार इसको कीजेगा और मुझे बताईएगा कि कितनी जल्दी इसने आपका काम बना दिया जैसी आप मुझे कॉल करते हैं 9884.16.25 पर तो मुझे बताईगा कि कितना जल्दी आपका काम हुआ और अगर कोई क्वैरी हो कुछ पूछना हो कुछ समझ में ना है हो तो भी आप कॉल कर सकते हैं धर्नेवाद